नमस्कार, मैं अनुराधा और आप देख रहे हैं BIGNEWS9। Mahagathabandhan सरकार का पहला बजट सत्र अगले महीने 27 फरवरी से 5 अप्रैल तक चलेगा। इस दौरान 21 बैठक होने की संभावना है। पिछले वर्ष 9 अगस्त को राज्य में Mahagathabandhan सरकार अस्तित्व में आई थी। उसके बाद एक महीने तक चलने वाले पहले फुल फ्लेज बजट सत्र की तिथियां तय हो गई हैं। हालांकि इन तिथियों पर अभी कैबिनेट की मुहर लगनी है। विधानसभा सचिवालय ने सरकार के आला अधिकारियों से विमर्श के बाद ये तिथियां तय की हैं। इसके पहले 20 फरवरी से 27 मार्च और 24 फरवरी से 31 मार्च तक बजट सत्र चलाने पर भी गंभीर चर्चा हुई, पर अंतिम रूप से 27 फरवरी से ही बजट सत्र चलाने पर सहमति बन पाई है। बजट सत्र के पहले ही दिन राज्यपाल फागू चौहान दोनों सदनों विधानसभा और विधान परिषद के सदस्यों के संयुक्त सत्र को संबोधित करेंगे। वो Mahagathabandhan सरकार की भावी योजनाओं और अब तक राज्य के किए गए विकास कार्यों के साथ चल रही योजनाओं की विस्तार से जानकारी देंगे। अगले दिन वर्ष 2023 से 2024 वित्तीय वर्ष का बजट पेश किए जाने की संभावना है। उसके बाद अन्य विभागों के सिलसिलेवार बजट पेश किए जाएंगे। राज्य में एक ही बार सिर्फ बजट सत्र लंबा चलता है, जिसमें विपक्ष को भी सरकार को घेरने का पूरा मौका मिलता है। इसके बाद मानसून सत्र और शीतकालीन सत्र भी होता है, पर दोनों अधिकतम 7 से 10 दिनों तक ही चलते हैं। राज्य में भाजपा के विपक्ष में आने के बाद ये पहला बजट सत्र है। ऐसे में भाजपा राज्य में विकास की गति, कानून व्यव-, कानून व्यवस्था और कई ज्वलंत मसलों पर आए दिन हो रही बयानबाजी पर सरकार को घेरने का प्रयास करेगी। ऐसे में बजट सत्र हंगामेदार रहने की संभावना है। ऐसे ही तमाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहें BIGNEWS9 के साथ।